भारत के चारो दिशाओं में अंतिम सीमा बिंदू इससे कोश्चन पूछ ली जाता है एक्जाम में ठीक है तो याद रखने हैं आपको दच्छिर्टम बिंदू कौन सा है भारत का सीधा सीधा कोश्चन आएगा करेक्ट आंसर होगा इंद्रा पॉइंट भारत का जो दच्छिर्टम बिंदू है वो है इंद्रा पॉइंट अब ये है कहाँ पर ये है ग्रेट निकोबार दीप में ये ज्यादा इंपोर्टन कोश्चन है कोशन आएगा कि इंद्रा पॉइंट कहां पर इस्तित है तो दच्छिरतम बिंदू इंद्रा पॉइंट ग्रेट निकोबार्दीप में इस्तित है ठीक है इसके बाद second है उत्तरतम बिंदू दोनों के नाम एक जिसे हैं दच्छिरतम बिंदू तो है इंद्रा पॉइंट और जो उत्तरतम बिंदू है वो है इंद्रा कॉल क्या है इंद्रा कॉल और इंद्रा कॉल कहां पर है ये लद्दाक में है ठीक है इंद्राकॉल लद्दाग में है दोनों ही आपको याद रखने है इसके बाद पश्चिमतम बिंदु अगर कुछा जाए तो वो है गोर माता गोहार मोती भी इसको कहा जाता है यह कहां पर होगा गुजरात में होगा ठीक है यह कहां पर है गुजरात में पश्चिमतम विंदू गोर्माता या फिर गुहारमोती गुजरात में पूरवत्वत्तर बिद्र पर है की वीथू अरुणाचल प्रदेश में एक Qुश्चन ऐसे भी उपसलेु असे बहुता है तो जो अणना चल प्रदेश में युखता है ये भी आपको याद रखना है मुख्यभूमी का दच्छिड़तम बिंदु कुन सा है तो जो मुख्यभूमी हे भारत की तमिलनाड़ू में है उसका जो दच्छिड़तम बिंदु है कन्या कुमारी और ये कन्या कुमारी कहां परिस्तित है 8 डिगरी 4 मिनट उत्री अच्छांस पर तो मैंने आपको बताया था भारत कहां से कहां तक विस्तित है 4 डिगरी उत्री अच्छांस से 37 डिगरी 5 मिनट उत्री अच्छांस के बीच में भारत इस्तित है और यदि इसके दचिरतम आपको देशांतर में पूछा जाए तो देशांतर में 8 डिगरी 37 डिगरी 6 मिनिट है ये और यदि देशांतर में पूछा जाए तो 68 डिगरी 7 मिनिट से लेके 37 में डिगरी 25 मिनिट तक ये पूरवी देशांतर के मद्धे में इस्तित है दोनों आपको याद रखने 8 डिगरी 4 मिनट उत्री अच्छांस से 37 डिगरी 6 मिनट उत्री अच्छांस के बीच और 68 डिगरी 7 मिनट पूरवी दिसांतर से 17 डिगरी 25 मिनट पूरवी दिसांतर के मध्यम भारत इस्थित है अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करदें चैनल को